तापमापी द्वारा तापमान नापा जाता है, क्योंकि तापमापी के अंदर जो द्रव होता है उसका तापीय प्रसरण होता है। यह द्रव मर्क्यूरी अर्थात पारा या अल्कोहल होता है। पारा धातु होने के बावजूद सामान्य तापमान में द्रव रूप में ही पाया जाता है। जब भी किसी वस्तु का आयतन तापमान वृद्धि के कारण बढ़ता है, तब हम उसे औष्णिक या तापीय प्रसरण कहते हैं। जब कोई भी पदार्थ गर्म किया जाता है, तब उसके कणों में जलद गति से हलचल शुरू होती है। किसी भी पदार्थ के कण स्वयं प्रसरित नहीं होते हैं, लेकिन उनके बीच में जो अंतर होता है वो बढ़ने के कारण संपूर्ण पदार्थ का आकार बढ़ता है। अलग-अलग पदार्थ विभिन्न प्रकार से अलग-अलग तापमान में प्रसरित होते हैं। जब हम तापमापी को किसी गर्म पदार्थ के साथ संपर्क में लाते हैं, तब उसमें जो द्रव होता है वो प्रसरित होता है और तापमापी में अपने आप को समायोजित करने के लिए वो द्रव ऊपर की ओर बढ़ता है। हम तापमान को उस द्रव पदार्थ के प्रसरण के आधार पर नापते हैं। तापमापी में पारे का इस्तेमाल किया जाता है। पारा तापमान की एक विशाल सीमा तक द्रव रूप में ही रह पाता है। तापमान बढ़ाने अथवा तापमान के कम होने पर पारा गति से संकुचित और प्रसरित होता है। ये एक सामान्य तापमापी है। इससे हम 100 डिग्री सेल्सियस तक का तापमान नाप सकते हैं। जैसे जैसे हम पानी को गर्म करते हैं, हम पारे के स्तर को बढ़ते हुए देख सकते हैं। तापमापी यह तापमान नापने वाला उपकरण है। ये उपकरण भौतिक परिवर्तन के सिद्धांतों पर काम करते हैं, जिनमें पदार्थ में तापमान में परिवर्तन के बदलाव आते हैं। ये परिवर्तन द्रव पदार्थों के आयतन में, ठोस पदार्थों के आयामों में, वायु के दबाव में, विद्युत के अवरोध अथवा रंग में आते हैं। तापमान को अलग-अलग पद्धति से नापते हैं। सामान्य रूप से तापमान नापने के लिए सेल्सियस और केल्विन ये दो पैमाने होते हैं। आप ऐसा भी पूछ सकते हैं कि वैज्ञानिकों ने कणों की कौन सी स्थिति को शून्य डिग्री सेल्सियस और कौन सी स्थिति को 100 डिग्री सेल्सियस समझे, इसे किस प्रकार तय किया होगा। सेल्सियस और सेंटीग्रेड नामक पैमाने अदल बदल कर इस्तेमाल किए जाते हैं। वैज्ञानिकों ने पानी को मापांकन के लिए संदर्भ के रूप में इस्तेमाल करने की बात तय की। यदि पानी और बर्फ समुद्र तल पर एक ही वातावरण में सह अस्तित्व में होते हैं, तब उस तापमान की व्याख्या ज़ीरो डिग्री सेल्सियस की गई है। इसे ज़ीरो डिग्री सेल्सियस इस प्रकार से लिखा जाता है। इस तापमान को पानी का हिमांक बिंदु कहते हैं। वातावरणीय दबाव में भाप और पानी के मिश्रण के तापमान की व्याख्या 100 डिग्री सेल्सियस के रूप में की गई है। इसे पानी का क्वथनांक बिंदु अर्थात भाप का बिंदु कहते हैं। हम ऐसी तापमापी तैयार करेंगे जिसके तापमान की सीमा पूर्व निर्धारित होगी। हमारे तापमापी के तापमान की न्यूनतम सीमा कमरे का तापमान अर्थात 30 डिग्री सेल्सियस होगा और हमारे तापमान की उच्चतम सीमा गर्म पानी का तापमान अर्थात 70 डिग्री सेल्सियस रहेगी। चूंकि पारे का इस्तेमाल करना खतरनाक और मुश्किल भरा हो सकता है, इसलिए हम पारे के स्थान पर मिथेनॉल का इस्तेमाल करेंगे। ये प्रयोगशाला में बर्नर में इस्तेमाल किया जाता है। हम मिथेनॉल में स्याही की कुछ बूंदें डालेंगे ताकि मिथेनॉल हमें दिखाई दे। हम एक छोटी सी कांच की शीशी लेंगे और उसके ढक्कन पर एक पतली सी कांच की नली ठीक से लगा लेंगे। इस बात की तसल्ली कर लें कि ये रिसाव रहित है, अर्थात इसमें से कुछ टपक नहीं रहा है। अब हम ये शीशी गर्म पानी में रखेंगे। इसका तापमान 70 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। गर्म होने के बाद मिथेनॉल का प्रसरण होता है। प्रसरण होने के कारण वो शीशी से जुड़ी नलिका में प्रवेश करता है। हम बढ़ा हुआ स्तर देख सकते हैं। थोड़ी देर के बाद बढ़ा हुआ स्तर हम चिन्हित करेंगे। ये कमरे के तापमान में है और यही हमारा निम्न स्तर है। हम पूरी लंबाई को 40 भागों में विभाजित कर सकते हैं। ये सामान्य तापमापी का हमारे द्वारा बनाया गया संस्करण है। ये तापमापी 30 डिग्री सेल्सियस से 70 डिग्री सेल्सियस तापमान नाप सकेगी। हर एक विभाजन तापमान में एक अंश से होने वाले बदलाव को दर्शाता है। मिथेनॉल तापमान कम होने के बाद संकुचित होता है। हम उसे ठंडे पानी में रख सकते हैं। कांच के नली में उसका स्तर नीचे जाता है। इस प्रकार की निम्न स्तर वाली तापमापी तैयार करने की आप भी कोशिश कीजिए। कुछ अन्य पैमाना भी है जो उद्योग क्षेत्रों में इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे केल्विन और फ़ारेनहाइट।
फ़ारेनहाइट तापमान ये पैमाना 32 डिग्री हिमांक बिंदु दर्शाने वाला होता है। उसका क्वथनांक 212 रहता है। 32 और 212 इसमें अंतर का विचार करते हुए 180 समान भाग किए जाते हैं। 1970 तक यह पैमाना विदेशों में, ज्यादातर अंग्रेजी बोलने वाले देशों में इस्तेमाल होता था। सेल्सियस और सेंटीग्रेड नामक पैमाने अन्य देशों में इस्तेमाल होते थे और साथ ही पूरे विश्व में ये पैमाने उनके वैज्ञानिक प्रयोजनों के कारण ज्यादातर इस्तेमाल किए जाने लगे। तब से अधिकतर अंग्रेजी बोलने वाले देश सेल्सियस को तापमान के पैमाने के रूप में अधिकृतता से इस्तेमाल करने लगे। किसी भी तापमान को सेल्सियस से फ़ारेनहाइट में परिवर्तित करने की पद्धति इस प्रकार से है। इसमें F बराबर 9 इसे सेल्सियस से गुणा करते हैं और 5 से विभाजित करते हैं, उसमें 32 जोड़ते हैं। ये समीकरण इस्तेमाल किया जाता है। सेल्सियस तापमान को ही सेंटीग्रेड तापमान के नाम से जाना जाता है। ये पैमाना पानी के शून्य हिमांक बिंदु और पानी के 100 क्वथनांक बिंदु पर आधारित होता है। ये तापमान पैमाना 1742 में स्वीडिश खगोल वैज्ञानी एंडर्स सेल्सियस ने खोज निकाला था। कभी-कभी इस प्रणाली को सेंटीग्रेड पैमाना भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें 100 डिग्री के फासले का विशिष्ट बिंदुओं में विभाजन होता है। हम इस सूत्र की मदद से तापमान के फ़ारेनहाइट पैमाने को सेल्सियस पैमाने के मूल्य में परिवर्तित कर सकते हैं। फ़ारेनहाइट को F से दर्शाया गया है और सेल्सियस पैमाने को C से। C बराबर पाँच बटा नौ गुणा F ऋण बत्तीस। सेल्सियस पैमाने का उपयोग अधिकतर जहां पर मीट्रिक एकक अपनाया गया है वहां पर होता है और यह वैज्ञानिकी काम के लिए उपयुक्त माना गया है। चुनौती, क्या आप नमकीन पानी के घोल के तापमान को सेल्सियस में नाप सकते हैं? उसका तापमान सात दशमलव नौ डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। केल्विन तापमान का पैमाना थर्मोडायनामिक तापमान की मूल इकाई है, जो नापने की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति एसआई पर आधारित है। पूर्ण तापमान के पैमानों का उपयोग करने से हम बहुत सारे भौतिकी के नियम और सूत्र बड़ी आसानी से समझा सकते हैं। इसी के आधार पर केल्विन पैमाने को वैज्ञानिक तापमान मापन के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानक के रूप में स्वीकार किया गया है। केल्विन पैमाना ये सेल्सियस पैमाने से संलग्न है। पानी के क्वथनांक और हिमांक बिंदु में 100 डिग्री का अंतर होता है। इस कारण केल्विन पैमाना भी उतना ही परिणाम दिखाता है जितना सेल्सियस के पैमाने पर दिखता है। क्या आप एल्यूमिनियम अथवा तांबा इस्तेमाल करके तापमापी तैयार कर सकते हैं?
चुनौती। अगर हमने तापमापी में पारे के स्थान पर अल्कोहल इस्तेमाल किया तो क्या होगा? क्या तब भी शून्य डिग्री और सौ डिग्री के बीच अंतर उतना ही रहेगा? विचार कीजिए। चुनौती। क्या हम पारे की तापमापी का उपयोग ऋण 40 सेल्सियस तापमान नापने के लिए कर सकते हैं? इस बारे में दोस्तों के साथ चर्चा कीजिए। सभी तापमापी तापमान नापने के लिए द्रव का इस्तेमाल नहीं करती हैं। आपने भी अन्य प्रकार की तापमापियां बाजार में देखी होगी। प्रोब तापमापी अन्न, द्रव और कुछ अर्धठोस पदार्थ का तापमान नापने के लिए उपयुक्त है। उस पर तापमान अंकों में दर्शाया जाता है, जो पढ़ने के लिए अधिक आसान होता है। ये तापमापी अंतर्गत सेंसर के आधार पर काम करती है। ये अवरक्त तापमापी अर्थात इंफ्रारेड थर्मामीटर है। इससे हम किसी भी वस्तु को हाथ न लगाते हुए उसका तापमान नाप सकते हैं। इसके सामने एक सेंसर लगा होता है, जिससे किसी भी वस्तु का तापमान नापा जाता है। हमारे दाहिनी ओर जो बर्तन है उसका पानी कमरे के तापमान का है और हमारी बाईं ओर जो बर्तन है उसमें गर्म पानी है। जब हमने अवरक्त तापमापी को बाएं बर्तन के पास लिया तब पानी का तापमान छियासठ दशमलव सात डिग्री सेल्सियस इतना दर्ज हुआ और जब हमने उसे दाहिनी ओर निर्देशित किया तब पानी का तापमान चौबीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। अवरक्त तापमापी अति उष्ण और अतिशीत सतही तापमान नापने के लिए इस्तेमाल की जाती है, क्योंकि ऐसी परिस्थितियों में उस वस्तु के निकट जा पाना संभव नहीं होता है। एनालॉग तापमापी आमतौर से घर में इस्तेमाल की जाती है। इस तापमापी में द्रव अथवा द्विधातु पट्टियां तापमान नापने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। वैद्यकीय तापमापी मानवीय शरीर का तापमान नापने के लिए इस्तेमाल की जाती है। ये तापमापी अत्यंत सटीक और संवेदनशील रहती है। ये तापमापी फ़ारेनहाइट और सेल्सियस तापमान दर्शाती है और उनका पैमाना 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। प्रयोग कक्षा में इस्तेमाल होने वाली तापमापी लैब तापमापी इस नाम से पहचानी जाती है। इस तापमापी के तापमान की सीमा ऋण 10 डिग्री सेल्सियस से 110 डिग्री सेल्सियस तक रहती है। वैसे तो तापमापी में हमेशा पारे का ही इस्तेमाल किया जाता है, फिर भी नए तापमापी में पारे के समान दूसरे द्रवों का उपयोग भी किया जाता है, जैसे सेंसर, अल्कोहल। सारांश, हमने ऊष्मा और तापमान के अंतरों को जाना।
साथ ही हमने तापमान कैसे नापते हैं और तापमान के कार्य के बारे में भी जाना। चुनौती। ये हथौड़ा एल्यूमिनियम के खंड से अधिक भारी होता है। उसका तापमान भी एल्यूमिनियम के खंड से अधिक होता है। यदि हमने इन दोनों को एक दूसरे के साथ संपर्क में रखा तो ऊष्मा का संवहन किस मार्ग से हथौड़े से एल्यूमिनियम तक, एल्यूमिनियम से हथौड़े तक। चुनौती। मैंने पानी गर्म किया, तब उसका तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से बढ़ गया। केल्विन पैमाने पर यह तापमान कितने अंश से बढ़ेगा?